आपका एक गाना है Tum he aana और आज सबकी जबान पे है, ये ऑलमोस्ट सबको रटा हुआ है।
ये गाना ऐसा गाना है कि जो मैंने सबसे ज़्यादा जिया है, है ना, लिखने के बाद, मतलब घंटों रूम में बंद करके मैंने गाना सुना है और मुझे इस, ये गाना पता नहीं कहाँ लेके जाता है, मुझे पता नहीं।
Welcome to our new podcast और आज हमारे साथ में हैं जाने माने गायकार कंपोजर Kunaal Vermaa। इनके बहुत से फेमस गाने आपने सुने होंगे, हाँ Hasi Ban Gaye, Tum he aana। आज इनके साथ में बात करेंगे कैसे एक जयपुर के लड़के ने बॉलीवुड में धूम मचा रखी है। ये फोटोकॉपी की दुकान से अपनी जर्नी चालू करना और आज इस मुकाम पे जाना जहाँ हर बड़ी हस्ती आपको जानती है, ये सफ़र आपके लिए काफ़ी मुश्किल रहा होगा, नो राइट, बट कैसे आपने इस सफ़र को पूरा किया?
यार, मेरे को लगता है कि जिस जिस जगह पे भी आप होते हो ना, अगर आप ग- बहुत शुरुआत जब अपने करियर की करते हो, वहां से अगर आपकी सोच पॉजिटिव रहती है ना और आप हर उस चीज़ से भी सीखते हो जो आपको एक बेटर पर्सन बना देती है। तो मैंने वहाँ भी बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं, जो मेरे बॉस थे उनसे मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं कि एक, क्योंकि वो बहुत एक सुलझे हुए इंसान थे, तो उनको देखता तो लगता था कि यार इस लेवल पे जाने के बाद भी इतना ग्राउंडेड होना, गुस्सा नहीं करना किसी पे, किसी को छोटा बड़ा नहीं समझना। तो एक उनसे कुछ सीख लिया, कुछ और लोग थे उनसे कुछ सीख लिया। दिमाग तो हमेशा ये था कि करना तो कुछ बड़ा ही है लाइफ में, तो मैं उनको ये बात बोलता भी था हमेशा, वो वो मानते भी थे। और वहाँ से क्या है कि उन्होंने मुझे, मैं डिज़ाइनिंग भी तब मुझे थोड़ी बहुत आती थी तो मैं वो भी सीख रहा था। तो उनको मैंने एक महीने बाद जब बताया कि सर मैं तो ये करने आया था, आपने मुझे यार इसमें लगा दिया, तो उन्होंने मुझे ये बात बोली थी कि यार मैं तुमसे बहुत छोटा काम करवा रहा हूँ यार, तुम छोड़ दो। तब मैंने कहा था कि यार मेरे को छोड़ना नहीं है, मैं यहाँ से करूँगा तो खुद का ही कुछ करूँगा, आप मेरे को बस इतनी परमिशन दे दो कि आपका जो फोटोकॉपी वाला कैबिन जो है जिसमें मैं बैठता हूँ, वहाँ अगर मेरे पास काम ना हो तो मेरे को डिज़ाइनिंग वाले सेक्शन में बैठने की परमिशन दे दो आप, तो मैं डिज़ाइनर के साथ बैठ के कुछ ना कुछ सीख लूँगा। तो उनको ये बात बड़ी अच्छी लगी और उन्होंने मेरे को अलाउ कर दिया। तो एक स्टेप मैंने यहाँ अप किया, यहाँ से फिर दूसरी चीज़ में, तीसरी चीज़ में, एक एक इंसान दर इंसान में सीखता गया और पता नहीं चला कब पहुँच गए यहाँ पे।
देखिए, आपने जीरो से चालू करा और फिर धीरे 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 आप स्टेप बाय बिल्कुल,
हाँ, शुरुआत ज़ीरो से ही होती है। जब आदमी एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा होता है उसको नहीं पता वो कहाँ जाएगा, किधर जाना है, बट आपको ये पता होता है कि आपने अपने लिए एक जगह सोची है, तो आप पहुंच जाते हो वहाँ पे।
और आपका हमेशा से सपना था कि भाई मैं कुछ स्टार्टिंग से चाहे जीरो चालू करूँ लेकिन करना मुझे कुछ बड़ा ही है।
हाँ, करना मुझे बड़ा ही है, ये मेरा हमेशा से था कि यार मैं ये, ये, मतलब ये सब सीख रहा हूँ, लेकिन इसका जो एंड है ना वो मुझे नहीं पता कहाँ है, बट एक जाएगा बहुत बड़ी जर्नी में तब्दील हो जाएगा।
फिर आपने इतने अच्छे अच्छे गाने दिए, Tum he aana, दुनिया, बारिश। जब भी इंसान आज कुछ बड़ा अचीव कर लेता है ना या अपना कोई मास्टरपीस बना लेता है कि यार मेरा बस ये इनफ है, मैंने ये बना लिया, तो उसका दायरा एक सीमित जगह हो जाता है, वो रुक जाता है।
हम्म।
लेकिन जहां तक मेरे को आपके बारे में पता है ना, आप हमेशा सीखते रहते हो, ग्रो करते रहते हो, तो ये मेंटलिटी कैसे डेवलप हुई थी?
यार ये ना मैं आपको एक बहुत मेरा खुद का एक फंडा बताता हूँ कि कहाँ हेल्प करता है, क्या चीज़ें मेरे को हेल्प करती है। आपने जिस तरह की लाइफ जी है ना, जिस तरह की जैसे दोस्ती यारी में हो गई, या जिन लोगों से मुलाकात करते थे, जिनके साथ उठना बैठना था, जिन लोगों से बात कर करके तुमको एक होता ना कि, क्योंकि एहसास हमेशा ज़मीन पे मिलता है।
आप ये बात ध्यान रखना। आप अगर सक्सेसफुल हो गए, आपने आप मटेरियलिस्टिक लाइफ जी रहे हो, बड़े बड़े लोगों के साथ उठते बैठ रहे हो, आप आ ही नहीं रहे उन लोगों के पास में जहाँ आपने अपनी जर्नी शुरू करी है, तो वो लोग वो आपको इतना फील देंगे ही नहीं कभी। और जहाँ फीलिंग नहीं है वहाँ पे मेरा काम ही नहीं है। तो मैं भले ही वहाँ कैसी भी लाइफ जीता हूँ, मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता। मैं हर महीने या जब भी मुझे टाइम मिलता है मैं जयपुर आता हूँ, अपने दोस्तों के साथ में रहता हूँ। तो मुझे ना वो अपने अंदर से बदलाव नहीं चाहिए। भले आपने कपड़े बदल लिए हो, अपने ब्रांड बदल लिए हो, आपने नाम बना लिया हो, आपकी स्ट्रीमिंग बहुत बढ़ गई हो, बट जो फीलिंग्स हैं जहाँ मुझे लिखने में तो ऐसा ही काम आता है, उसमें आपकी शोबाजी काम नहीं आती, उसमें कोई ब्रांड काम नहीं आता। तो जब आपके अंदर वो हमेशा रहेंगे, आप पहले जैसे ही रहोगे, तो आपको बहुत हेल्प मिलती है।
मतलब मैं ये मान के चलूँ कि आपको अपना फ्रेंड सर्कल बहुत प्यारा है।
बहुत ज़्यादा प्यारा है मेरे को।
और बात करें तो कुणाल Spirituality में कितना मानते हैं, भक्ति भाव में कितना मानते हैं या
देखिए, मेरा ऐसा मानना है, मतलब हो सकता है कंट्रोवर्शियल हो, मैं किसी भगवान की मूर्ति को नहीं मानता, मतलब चेहरे को नहीं मानता मैं। मैं मानता हूँ कि मेरी जो आस्था है वो मुझे पता है कि एक एक पावर है, एक जिसे हम भगवान बोलते हैं, सबने अपने अपने हिसाब से उसको चेहरा दे रखा है, मैंने नहीं दे रखा। बट क्या होता है कि मैं फिर भी इन्वॉल्व होता हूँ इन चीज़ों में। मुझे लगता है कि मम्मी ने बोला है कि यार कुल देवी के जाना है, तो मेरे लिए भगवान वो एक अलग सब्जेक्ट हो गया, लेकिन मुझे लगता है कि यार माँ ने बोला है, तो उनकी अगर आस्था है, उनको खुशी मिलती है, तो मुझे जाना चाहिए। अदरवाइज तो मैं आंख बंद करता हूँ, मेरे तो ऐसा, मुझे ऐसा लगता है कि मेरी बात होती है, मैं बात कर रहा हूँ, मेरी लड़ाई चलती है उससे, मुझे किसी मंदिर या कहीं जाने की जरूरत महसूस नहीं होती। बट मेरी फैमिली की आस्था है, उनके लिए मुझे लगता है कि यार मेरा तो यही भगवान है, इन्होंने कह दिया तो चल के आते। तो मैं तो इसलिए उसको भी एंजॉय करता हूँ।
और देखा जाए तो एक आर्टिस्ट की यही पहचान है कि वो अपने काम को ही भगवान मान करके उनके साथ।
हाँ हाँ,
कुणाल भी आपकी लाइफ में से कौन वो लोग हैं जिनको लगता हो कि यार ये नहीं तो मेरे मेरा कोई काम में मन नहीं लगना या नामुमकिन सा आपको लगता हो?
मतलब मेरी लाइफ में जितने लोग हैं उनके बिना यार सब कुछ बैलेंस होना चाहिए लाइफ में। मेरे को लगता है कि जब काम करना है तो मैं सिर्फ काम करता हूँ, जब फैमिली को टाइम देना तो फैमिली को टाइम देता हूँ, जब लगता है कि अभी दोस्तों के पास जाना है, उनको मेरी ज़रूरत है, तो उनके पास जाता हूँ। तो मैंने अपने आप को बांट रखा है लोगों के हिसाब से।
और क्या वो एक ऐसी चीज़ है जो आपको लगता है कि मुझे और राइटरों से अलग करती है?
ये तो नहीं पता कि कौन सी चीज़ मुझे उनसे अलग करती है, बट मेरा एक राइटिंग का जो स्टाइल है, मुझे लगता है कि मैं जो नेचुरली लिख देता हूँ, मेरा ये रहता है कि आप अपने आप को जवान रखो, जितना ज़्यादा आप यंग महसूस करोगे उतना ज़्यादा यूथ को कनेक्ट कर पाते हो आप। तो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं तुकबंदी ना लिखूँ, बहुत भारी चीज़ें यूज़ ना करूँ, मैं गाने नहीं लिखूँ, मैं बातें करूँ लोगों से। जब जब कोई भी इंसान, जैसे कोई भी लाइन मैं लिख, लिखता हूँ तो मुझे ये लगता है कि यार ये एक बात की तरह बोल दो आप। जैसे मेरा एक गाना था, उसमें मैंने एक सिंपल सी एक लाइन लिखी थी, वो बहुत चली कि मैंने तेरा नाम दिल रख दिया। तो एक सिंपल सी एक लाइन है जो हम किसी को भी बोल सकते हैं, है ना।
हम्म।
तो बट वो जब आप गाने में यूज करते हो तो लोगों को ना एकदम पर्सनल कनेक्शन महसूस होता है कि जैसे एक गाना था मेरा, जो तू ना मिला मुझे बहुत चला था, उसमें लाइन थी कि प्यार था वक्त नहीं जो बीत गया दो पल में। तो वो लाइन सुनने में एक छोटी सी लाइन लगती है कि यार ठीक है, एक लाइन है गाने की। जब आप उसको महसूस करोगे, उसको कुरेदोगे तो आपको पता चलेगा कि प्यार था वक्त नहीं जो बीत गया दो पल में, मतलब तुम तो एक वक्त की तरह एकदम टाइम की तरह बदल गए यार, है ना। तो ये तुम टाइम तो नहीं थे मेरे, तुम तुम्हारे साथ तो पूरी जिंदगी मैंने बिताने का सपना सोचा था, बट वो एक लाइन में एक सिंप्लिसिटी में अगर बोल दोगे तो सुनने वाला उसको फील जरूर करेगा कि यार ये तो हमारी कहानी है।
हाँ, वो उससे जिसे कनेक्ट करेगा अपने आप।
हाँ।
मतलब बहुत बड़े-बड़े लोगों के साथ में काम किया है जहाँ तक मैंने देखा। कोई अपना अभी भी ऐसा रहा हो क्या मुझे इसके साथ तो काम एक बार करना ही है?
यार अम, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके साथ में मतलब मैं चाहता हूँ कि काम करूँ। मैंने मोस्टली सबके साथ में कर लिया है।
कोई स्पेसिफिक भी ये तो इस बार में
मेरे को रहमान साहब के साथ में काम करना है, मेरे को एम एम करीम साहब के साथ काम करना है। मेरे भी फिलहाल दो ये लोग हैं और बाकी तो पूरी इंडस्ट्री को welcome है, जो भी चाहते हैं मैं उनके साथ काम करता हूँ और उनको मज़ा आता है काम करते हैं तो।
आपका एक गाना है Tum he aana, और आज सबकी ज़बान पे है, ये ऑलमोस्ट सबको रटा हुआ है और मेरे Viewers भी ये गाना बस सुनना चाहेंगे, इसकी दो पंक्तियां अगर आप उनको सुनाएं।
अरे यार। हाँ, मैं दो पंक्तियाँ सुनाता हूँ। मैं इस गाने के बारे में एक छोटी सी चीज़ बताता हूँ।
बिल्कुल।
ये गाना ऐसा गाना है कि जो मैंने सबसे ज़्यादा जिया है, है ना, लिखने के बाद, मतलब घंटों रूम में बंद करके मैंने गाना सुना है और मुझे इस, ये गाना पता नहीं कहाँ लेके जाता है, मुझे पता नहीं। एक, एक, एक मेरे को इत्तेफाक याद आता है कि जिस दिन ये गाना मैंने, जो कंपोजर है पायल देव, उन्होंने मुझे एक साल पहले सुनाया था, जब उनसे पहली बार मिला था मैं, तो उन्होंने सबसे पहले मुझे यही कॉम्पोजिशन सुनाई थी। कुछ रैंडम वर्ड्स थे तो मेरे को बहुत अच्छा लगा गाना। बट मैंने उनको बोला कि यार आज इस गाने का दिन नहीं है, बट मैं प्रॉमिस करता हूँ कि जिस दिन मैं गाना लिखूंगा ना उस दिन पता नहीं क्या लिखूंगा, ये मैंने बोला। और बाकी उसके बाद हमने काफ़ी गानों पे काम किया और हमने खूब गाने किए। बट एक दिन सडनली मैं रात को उनको फ़ोन किया, मैंने कहा भाभी मेरे को एक बार वो धुन भेज दो यार। तो उन्होंने मेरे को धुन भेजी, बात है तीन साढ़े तीन बजे की रात को। मैं बड़ा थका हुआ भी था, नींद भी आ रही थी, पर पता नहीं मेरा मन था उस दिन लिखने का। तो मैंने ऐसे मोबाइल रखा हुआ था, मैंने लिखा तेरे जाने का गम और ना आने का गम, फिर ज़माने का गम क्या करें, और मेरे को नींद आ गई, मैं सो गया। बट रात भर वो सबकॉन्शियस माइंड में चलता रहा मेरे कि रात को मैंने कुछ लिखा था, कुछ लिखा था, कुछ लिखा था। सुबह उठा तो मोबाइल इधर गिरा हुआ था, तो मैंने वो जल्दी से उठाया क्योंकि मैंने कहा यार सपने में तो नहीं लिख रहा था, मैंने देखा तो वो लाइन लिखी हुई पड़ी थी मेरे पास। तो मैंने उनको फ़ोन किया, मैंने कहा भाभी मैं आज शाम को घर पे आऊँगा, आज ये गाना ख़त्म करते हैं हम, क्योंकि मैंने तीन लाइन ऐसी लिखी है गाने की, आप सुनोगे मज़ा आ जाएगा। तो उन्होंने बोला कि यार सुनाओ ना भाई, मैंने कहा शाम को मिलते हैं। उनके घर गया तो गाना तैयार नहीं था, सिर्फ मुखड़ा तैयार था। तो मैंने उनको वो लाइन दिखाई तो उन्होंने बोला भाई बहुत अच्छी है, अभी कुछ कमाल लेके आओ। तो मैं बैठा बैठा उनके सामने ही, हम दोनों बैठे हैं ऐसे, तो मैंने लिखा तेरे जाने का गम और ना आने का गम, फिर ज़माने का गम क्या करें, राह देखे नजर रात भर जाकर, पर तेरी तो खबर ना मिले, बहुत आई गई यादें मगर इस बार Tum he aana, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, Tum he aana. जब ये लाइन लिख दी ना तो मुझे ऐसा लगा कि यार ये क्या हो गया मेरे से, और ये विद इन मिनट्स हुआ।
तो भाई बोले यार भाई बहुत अच्छे मूड में हो, एक काम करो अंतरा भी लिख दो। तो मैंने कहा कि अंतरे की धुन दे दो, उनके पास धुन नहीं थी। तो मैंने बोला मैं कुछ रैंडम लिख के देता हूँ। तो मैंने फिर लिखना शुरू कर दिया कि मेरी दहलीज से होके हवाएं जब गुजरती हैं, यहाँ क्या धूप क्या सावन, हवाएं भी बरसती हैं। आ, मैं गलत बोल गया, मेरी दहलीज से होकर बहारें जब गुजरती हैं, यहाँ क्या धूप क्या सावन, हवाएं भी बरसती है। हमें पूछो क्या होता है बिना दिल के जिए जाना, बहुत आई गई यादें मगर इस बार तुम याद। तो मैंने उनको जब ये लाइन दी, उन्होंने कहा भाई मीटर बहुत परफेक्ट है, मैं भी दो मिनट में आपको बना के सुनाती हूँ। मैंने कहा ठीक है, तब तक मैं दूसरा पैराग्राफ लिखता हूँ। तो उन्होंने वो उसी वक्त कंपोज किया, उन्होंने मुझे धुन सुनाई कि भाई सुनो, मैंने कहा बहुत अच्छा लग रहा है। तो मैंने सोचा कि यार मैं इतनी बड़ी बड़ी बातें मैंने लिख दी, अब मैं इससे आगे कहाँ जाऊँ। एक होता है ना कि आपने यहाँ तक गाना इतना वो कर दिया, तो मेरा मैं आंख बंद करके बस ये कर रहा था कि यार कुछ दे दे यार ऊपर वाले, कुछ मतलब इससे बड़ा दे दे, क्योंकि आपने जब ये लिख दिया कि यार हमें पूछो क्या होता है बिना दिल के जिए जाना, बहुत आई गई यादें मगर इस बार तुम ही आना। तो मैं ये सोचा था कि यार आगे इसकी, क्योंकि इस वर्ड की राइमिंग बहुत कम है। मैंने आंखें बंद करी, फिर से मैंने लिखना शुरू किया कि कोई तो राह वो होगी जो मेरे घर को आती है, आ, कोई तो राह वो होगी जो मेरे घर घर को आती है, करो पीछा सदाओं क्या, सुनो क्या कहना चाहती है। यहाँ तक ठीक था, बट इसके आगे एक लाइन आती है कि तुम आओगे मुझे मिलने, खबर ये भी तुम ही लाना। और वो लिखते लिखते मेरे हाथ कांपने लग गए जब मैंने लाइन लिखी थी, और लिख के जब मैंने उनको दिया, आप बिलीव नहीं करोगे, हम उसी वक्त हमने जुबिन को कॉल किया, जुबिन आया और हम जब ये जैम कर रहे थे, पाँच मिनट हमने जैम किया क्योंकि कॉम्पोजिशन बहुत सिंपल थी तो जल्दी याद हो गई थी जुबिन को। और उसी फ्लो में वो बंदा आया रात को, उसी फ्लो में उसने गाया। और उनके हस्बैंड है पायल पायल देव के, जो आदित्य देव करके जो है, बहुत फेमस म्यूजिक प्रोड्यूसर है। तो उन, उनका कोई मूवी का काम चल रहा था, उन्होंने वो साइड में छोड़ा और उन्होंने मुझे बोला भाई मैंने पंद्रह साल का करियर में मैंने ऐसा गाना नहीं सुना, इसको अभी डब करते हैं। और उन्होंने डब करके जुबिन ने जो गाया वही रिलीज हुआ है। और वो गाना उन्होंने विद इन एक घंटा जो होता है उसमें पूरा गाना प्रोग्राम कर दिया। और उसके बाद जब हम वो गाना सुने, हमको पता चल गया था कि ये गाना पता नहीं कहाँ जाएगा।
सुपर हिट है।
तो वो एक मैजिकल जो दो घंटे पूरे लगे इसको शुरू से और लास्ट तक लिखने में, रिकॉर्ड करने में, बनने में, दो घंटे का काम था सारा।
वो काम 2 घंटे का था, लेकिन जो आपके माइंड में आया वो भरा, उसके लिए एक पूरा था।
हाँ हाँ, बट वो मुझे वो, वो बात याद थी कि मैं कभी भी इसको गाने को लिखूंगा, मैं एक साल बाद में उस गाने को मांगा, आज मैंने कहा इसका दिन है, पता नहीं वो एक कनेक्शन होता है।
हाँ, वो बात अपनी, हाँ, वो बात पहले हो गई थी, उस बात लिया आपने उस चीज़ को बाद।
हाँ, आ, इस गाने की जो मेरी फेवरेट लाइन्स है ना, मैं आपको वो सुनाता हूँ।
बिल्कुल।
कोई तो राह वो होगी जो मेरे घर को आती है, करो पीछा सदाओं का, सुनो क्या कहना चाहती है।
तुम आओगे मुझे मिलने, खबर ये भी तुम ही लाना, बहुत आई गई यादें मगर इस बार तुम ही आना।
और भी आप बहुत ही सिंपल शब्दों में आप बहुत बड़ी बात कह जाते हो। तो शुरुआत से इस तरह की राइटिंग में थे या धीरे-धीरे आपने ये चीज़ डेवलप करी?
यार ये ना मेरे साथ में आप कहोगे कि इत्तेफाक ऐसा हो गया कि मैं जो राइटिंग करता था वो मैं पहले पोइट्रीज, गज़लें ना बड़ा थोड़ा मुश्किल लिखता था। और आप देखो कि मेरा पहला गाना जो रिलीज़ हुआ वो था Hasi Ban Gaye. तो Hasi Ban Gaye जब रिलीज़ हुआ तो मैं कुछ दिन तो मुझे भी खुद को लगा कि यार लोग ये समझेंगे कि यार ये तो कोई भी लिख सकता है, इतना आसान गाना लिख दिया, मेरा ऐसा इमेज बन गया तो मैं क्या करूँगा, क्योंकि मेरी तो स्टाइल भी नहीं है, ये तो मैंने चलो ऐसे लिख दिया था तो हो गया। बट जब ये गाना चल गया ना तो उसके बाद मुझे समझ में आया कि यार ये एक ऐसी स्टाइल है कि जो शायद अभी तक आनी बाकी है। हम सब कुछ सुन चुके हैं, हम सब तरीके के गाने सुन चुके हैं, तब जाके उस तरह के गाने फिर मैंने उसी को अपना स्टाइल बनाया, क्योंकि मेरे पास में काम आता था, लोग बोलते थे यार हँसी जैसा कुछ लिखो या इतना सिंपल कुछ लिखो, क्योंकि पहले हँसी आया, फिर घर से निकलते आए, वो बड़ा सिंपल गाना था, फिर गाना आया जुदा हम हो गए माना मगर सुन लो मेरी जाना, कभी मैं याद आऊँ तो चले आना, ये सारी कॉन्वर्सेशन, ये सारी सिंपल चीज़ें हिट हो गई। तो मुझे लगा कि यार ये स्टाइल कोई नहीं कर रहा और मुझे लगता है कि यही करने के लिए मैं बनाऊँ। बट मैं पहले उर्दू शायरियाँ, गज़लें ये सब लिखता था ना, मैं आपको कुछ सुनाता हूँ मेरा लिखा हुआ, मुझे भी लगता है कि यार ये मैं लिखता था, वैसा फील आता कि जैसे एक, एक था मेरा कि जब मैं खुद को सड़कों पे जब चलता था तो ख्याल आते रहते थे, तो उसमें एक मेरा था कि अ, अपनी वफाओं से मुकर जाना था, अपनी वफाओं से मुकर जाना था, वो गुजर गया तुझे भी गुजर जाना था, देख इश्क का पीछा करते करते तू कहाँ आ गया, किधर जाना था। एक था मेरा एक कॉन्वर्सेशन, मैं तब भी कहानियाँ लिखता था, जैसे अगर पोएट्री भी कर रहा हूँ तो कहानियाँ लिखता था। एक मेरे को एक बड़ा एक चीज़ याद है कि एक मैंने एक कॉन्सेप्ट बनाया कि एक लड़का लड़की का एक लंबा रिलेशन था, कुछ ऐसा हुआ दोनों अलग हो गए, उसकी शादी हो गई। शादी के बाद जब वो लड़की एक दिन उसको कॉल करती है कि यार मैं वापस आना चाहती हूँ तुम्हारी लाइफ में, तो लड़का बोला अब सब कुछ बदल गया यार, क्यों आना चाहते हो तुम? तो उसने बोला कि वो ही मैं हूँ, कुछ नहीं बदला, मेरी फीलिंग्स वही है तुम्हारे लिए, मैंने सब छोड़ दिया है। तो वो बोलता है कि ठीक है मिलते हैं एक बार, फिर डिसाइड करते हैं क्या बदला है। तो बेसिकली उस लड़के का ये था कि वो बताना चाहता था कि क्या बदला है, वो कहती है कि भाई कुछ बदला नहीं है, मैं बताऊंगा उसको क्या बदला है। तो वो जब आती है मिलने के लिए, उसको गले लगती है, वो गले लग के जब छोड़ती है तो वो लड़का बोलना शुरू करता है कि तुम वो कश्मकश वो उलझन कहाँ छोड़ आए, मेरे बिना जो रहता था वो उदास मन कहाँ छोड़ आए। मतलब पहले तुम आते थे तो तुमको आ, आते टाइम पे जल्दी होती थी कि यार कोई देख ना ले, कोई घर पे घर वाले क्या कहेंगे, यार मेरे को डर लग रहा है, ठीक है थोड़ी देर मिलते हैं फिर चले जाते हैं।
बिल्कुल।
तो वो एक हर्डल होती थी लाइफ में कि वो एक कश्मकश होती थी मिलने की, वो नहीं है अभी तो। तुम, तुम ये लग रहा है कि तुम आगे तुमको जाना ही नहीं है, तुम्हारा कोई घर पे कोई वेट ही नहीं कर रहा है, तो उसमें मजा नहीं है। तो था कि तुम वो कश्मकश वो उलझन कहाँ छोड़ आए, मेरे बिना जो रहता था वो उदास मन कहाँ छोड़ आए, पुरानी समझ कर कहीं तुमने फेंक तो नहीं दी, बताओ वो हमारी यादों की कतरन कहाँ छोड़ आए। क्यों मेरे इतना करीब आकर भी ठंडा पड़ा है ये, मेरे छूने से जल उठता था वो बदन कहाँ छोड़ आए। क्यों तुम्हारे सांसों की महक मेरी सांसों तक नहीं पहुंची, मेरी खुशबू से भीगा हुआ वो पैरहन कहाँ छोड़ आए। तुम वो कश्मकश वो उलझन कहाँ छोड़ आए, मेरे बिना जो रहता था वो उदास मन कहाँ छोड़ आए। तो एक पूरा कंप्लीट थॉट था कि तू कह रही है कि सब कुछ बदल, कुछ नहीं बदला, तो ये चीज़ें बदल गई हैं जो अब नहीं है हमारे बीच, जो मैजिक ही नहीं है जो पहले होता था। तो ये ऐसा एक कॉन्सेप्ट था। तो इससे बहुत सारी चीज़ें मैं लिखता था, ये कर कर के फिर सडनली मैं सॉन्ग राइटिंग जब सीखना शुरू किया, जब गाने पुरानों गानों को लेके जब लिखना शुरू किया, तो धीरे धीरे प्रैक्टिस में वो चीज़ें आ गई।
तो वो राजधानी लिरिसिस्ट के नाम से भी जाना जाता है और बहुत बार ये नाम आया है, तो ये नाम आपको किसने दिया?
<laughs> यार ये नाम मुझे दिया मोहित सूरी जी ने, जो जिन्हों, जिनके साथ मेरी पहली फिल्म आई थी हमारी अधूरी कहानी, और उन्होंने बहुत फिल्म डायरेक्ट करी हैं, बहुत बहुत बड़े ब्लॉकबस्टर गाने दिए हैं। तो उनकी उस फिल्म के बाद में हर फिल्म में मेरा कोई ना कोई गाना होता है, चाहे वो मलंग हो, हाफ गर्लफ्रेंड हो, आ, एक विलन टू हो, तो उनकी हर फिल्म में गाना रहता है। तो उनके साथ मेरी काफ़ी सिटिंग्स होती हैं, तो वो देखते हैं मुझे लिखते हुए, क्योंकि वो बैठ जाते हैं कि लिख दे यार, तो मैं थोड़ा स्पीड मेरी अच्छी है, तो वो एक दो बार उन्होंने देख लिया ऐसा कि अरे बहुत फास्ट लिखता है, तो उन्होंने बोलना शुरू कर दिया, क्योंकि मैं Rajasthan से हूँ एक तो, तो Rajasthan से वो राजधानी, राजधानी जो है उनको वो दिमाग में आ गया, तो वो बोलने लगे फ़ोन करके कि यश राजधानी को फ़ोन कर, यार गाना ख़त्म करना है, राजधानी को बुलाओ, ये तो हर जगह फिर राजधानी राजधानी उन्होंने <laughs> वो नाम फेमस हो गया।
हाँ, तो वो शताब्दी राजधानी एक्सप्रेस, हाँ, हाँ। फिर वो राजधानी नाम पड़ गया। एक तो अपन ने ये गाना जो अभी आपने बोला था, ये वाला, एक वो एक विलन में भी तो था ना वो गाना सबसे।
मैंने तेरा, आ, वो मैंने तेरा <coughs> दिल रख दिया, दिल रख दिया।
कुणाल भैया, अब ऐसा क्या कुछ नया आने वाला है जो हमारे Viewers आपसे थोड़ा सा पहले जान लें हमारे Podcast के थ्रू?
<laughs> अब आप थोड़ा ग्रेडी हो रहे हो, बट मैं बताता हूँ फिर भी। एक, एक ना एक गाना हमने अभी शूट किया है, मैं अभी गया था तो शूट करके आया मैं। मेरा ना दोस्ती हमेशा से बहुत फेवरेट एक टॉपिक रहा है, है ना।
वो मुझे देखने को मिला।
तो मैं, मैंने सोचा कि यार मेरी नज़र में दोस्ती क्या है, मैं दोस्ती को कैसे देखता हूँ।
बहुत टाइम से मैं सोचा था कि मैं एक फुर्सत लेके थोड़ा ना इस कॉन्सेप्ट पे काम करूं अपने दोस्तों के लिए या ज़माने भर के दोस्तों के लिए कुछ लिख के दूं, क्योंकि हम जब भी दोस्ती की बात करते हैं हमें कुछ गिने चुने गाने याद आते हैं, है ना, जैसे तेरे जैसा यार कहाँ, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, वो कुछ गाने याद आते हैं। तो मुझे लगा कि कुछ ऐसी चीज़ हम दे सकते हैं, अगर लोगों को पसंद आएगी तो वो गाना फिर एक होता है ना कि दोस्ती का एक इमोशन बन जाएगा, जैसे बाकी कुछ गाने हमने सुने।
बिल्कुल।
तो मैंने एक गाना किया है कि मैं दो ही लाइन बताऊंगा उस गाने की, मुझे मेरे यार के आगे ज़माना कुछ नहीं लगता, जी उसके वास्ते सब कुछ लुटाना कुछ नहीं लगता। और बाकी गाना बहुत जल्दी आने वाला है, तो Video के साथ वो गाना मिलेगा।
तो बस आप जैसे रिलीज,
वो, अ, मेरी ट्यून के ऑफिशियल चैनल पे वो गाना आएगा, बहुत जल्दी आएगा, I think जनवरी में वो गाना आ जाएगा। तो वो मेरा बहुत एक्साइटिंग प्रोजेक्ट है, क्योंकि वो मैंने फिल्म के लिए नहीं किया, किसी और के लिए नहीं किया, मैंने अपने लिए वो गाना किया।
वो आपके ही ऑफिशियल चैनल्स पे आने वाला है।
या हाँ, वो मैंने मेरी खुशी के लिए किया वो गाना।
हाँ, और वो उसका नाम भी हमारे Viewers जानना चाहेंगे कि किस मेरे यार क्या एंड वो चैनल के बारे में मेरे ट्यून।
गाने का नाम है मेरे यार के आगे, मेरी ट्यून, मेरी ट्यून ऑफिशियल यूट्यूब, यूट्यूब चैनल पे है।
आपका सबसे कम समय में लिखे जाने वाला गाना कौन सा है? मैं नो डाउट ये नहीं पूछूंगा मास्टरपीस कौन सा है, क्योंकि मेरे को तो सारे ही मास्टरपीस लग रहे हैं, बट फिर भी आपके हिसाब से कि ये सबसे कम समय में जो मैंने लिखा हो।
सबसे कम टाइम में मैंने जो गाना लिखा है वो गाना था जो तू ना मिला मुझे, जो आसिम अजहर ने गाया था। मैं बताऊं आपको, जब वो हमारी मोस्टली रात को ही बात होती है, तो जब आसिम ने मुझे वो गाना कॉम्पोजिशन भेजी थी ना, तो मुझे, मैंने उसको ये भी नहीं पूछा कि क्या करना है क्या नहीं करना, उसने बोला भाई सुन के बता दो। तो इस तरफ मैं वो सुन रहा था ना गाना, और इधर मेरे मैं उसको लिखना शुरू कर दिया। तो जितना टाइपिंग में जो, क्योंकि वो धुन बड़ी कैची थी तो मुझे मीटर याद जल्दी होता है, तो मैंने ऐसे ऐसे करके पूरा गाना एक बार प्ले किया, रोका, लिखा, रोका, लिखा। तो जितना टाइम टाइप करने में लगता है मैंने पूरा गाना लिख के उसको भेजा, और उसी वक्त उसने बोला कि गाना लॉक है मेरी तरफ से, मैं स्टूडियो जाता हूँ रिकॉर्डिंग करता हूँ। तो वो गाना मुश्किल से आठ से दस मिनट में लिखा हुआ गाना। फिर अगर बात करूँ दूसरा कोई गाना था तो मैंने Tum he aana का आपको बताया अभी, ठीक है। एक गाना था मेरा Hasi Ban Gaye, जो मैंने ऐसे ही मजाक में एक दिन बैठ के ऐसे लिखा था, और पेपर पे लिखा था मैंने वो गाना, पेपर पे भी लिखता नहीं मैं, उस टाइम पेपर पे लिखता था, और वो मैंने फिर अमी को भेजा था गाना। तो वो भी मेरा बहुत कम टाइम में लिखा हुआ गाना है, और आप नसीब देखिए कि उसी गाने से मेरी एंट्री हुई बॉलीवुड में।
और वो हंस और वो मजाक आज हम सबको काफी सीरियसली पसंद आ रहा है, तो उसकी भी, भी दो लाइन सुनना चाहेंगे।
<laughs> इसकी ना, इस, इस गाने की, अ, कुछ लाइन थी जो मैंने मुकेश जी के, मुकेश जी और महेश भट्ट साहब के सामने लिखी थी, जो लास्ट करेक्शंस थे इस गाने के। तो उन्होंने मुझे बोला था कि कुछ, कुछ ना मेरे को ऐसी लाइन दे यार कि जो इस गाने को कंप्लीट कर दे, या एक जो प्यार का जो रुतबा है वो भगवान के एक उससे कनेक्ट कर दे कि प्यार की आवाज़ जो होती है भगवान तक कैसे पहुंचती है, कनेक्शन होता है गॉड में और प्यार में। तो उम, पता नहीं उस दिन भी मुझे लगा कि यार मैं, मुझे लगता है कि जो भी मैंने अच्छी लाइंस लिखी हैं या बहुत अच्छी लाइन लिखी है, मुझे याद भी नहीं होती कि मैंने क्या सोच के लिखा। बहुत लोग बोलते हैं मेरे को कि आपने ये क्या सोच के लिखा, वो क्या सोच के लिखा। मैं सोच के नहीं लिखता हूँ, जो आता है मैं लिख देता हूँ। तो उसी टाइम मेरे, मेरे को लाइन आई कि क्या खूब रब ने किया, बिन मांगे इतना दिया, वरना है मिलता कहाँ हम काफिरों को खुदा, हसरतें अब मेरी तुमसे है जा मिली, तुम दुआ अब मेरी आखिरी बन गए, हाँ हँसी बन गए, हाँ नमी बन गए, तुम मेरे आसमां मेरी ज़मीं बन गए, आ दरना आ दरना।
आज जयपुर में जिस तरह से देखते हैं ना, नो डाउट कि अब जयपुर भी डेवलप्ड हो रहा है और जयपुर के युवा भी समझ रहे हैं कि हमें और भी चीज़ों में, लेकिन जयपुर का युवा कुछ गवर्नमेंट जॉब्स में, कुछ डिप्रेशन में, कुछ नशे पतों में, उनमें, और आपने जिस तरह से Rajasthan को रिप्रेजेंट किया तो कहीं ना कहीं आपसे भी Rajasthan में एक टच तो रहता ही है।
यार मुझे लगता है कि Rajasthan से ज़्यादा ना म्यूजिकल कोई जगह नहीं है।
बिल्कुल।
और म्यूजिकल कह लो आप, आर्टिस्टिक बोलो, जयपुर की तो मुझे, अब जैसे बॉम्बे रहता हूँ, उससे पहले ज- जयपुर मैंने बहुत वक्त बिताया है, जयपुर में रहा हूँ इतना टाइम, तो जयपुर की एक हवा की एक बड़ी खास बात है, आप अगर उसको फील करोगे ना तो आपको लगेगा कि आप एक अच्छी जगह रहते हो, एक इतना अच्छा मेडिटेशन जैसा है। मैं सुबह सुबह जाता था जब मैंने राइटिंग शुरू की थी, तो क- कनोडिया सर्किल पे जाता था, वहाँ बैठ के और लिखने की कोशिश करता था शुरू शुरू में ना, तो एक मज़ा आता था कि यार आप इतने पोइटिक शहर में रहते हो, इतनी अच्छी यहाँ की हवाएं हैं, इतनी अच्छी दोस्ती है। मेरे- मुझे तो सारे जो इमोशंस हैं वो जयपुर से ही मिले। मेरा तो काम इमोशन बे, बेचने का ही है ना, मैं तो लिखता हूँ इमोशन ही।
बिल्कुल।
तो मुझे तो आज भी मुझे लगता है कि अगर कहीं अटक गया मैं, तो मैं जयपुर आता हूँ, अपना अपने दोस्तों का टाइम स्पेंड करता हूँ, जयपुर की जो मेरी जो फेवरेट चीज़ें थी वो खाने जाता हूँ, या वही वही पुरानी थड़ियाँ जिन पे जाके बैठता हूँ। तो मुझे वो अपनी रूट्स मेरी जयपुर रही हैं। तो मैं तब भी मैं ये सोचता था कि यार जयपुर के लिए कुछ करना है, या जयपुर का नाम करना है, या Rajasthan का नाम करना है, India का नाम करना है, जहां भी जाना है, जिस जगह भी आप रहते हो उस जगह का आपको एक, एक ट्रेडमार्क सेट करना है कि यार किसी बंदे ने यहाँ रह के ये चीज़ सेट करी है। आज मैं जब आपको बहुत कम लोगों को ये बात पता होगी, मैं बताऊं आपको कि इंटरनेशनल जितने कोलैबोरेशन India में मैंने कर रखे हैं, आपको नाम बताता हूँ। मार्शमेलो का आपने नाम सुना होगा, उस, उनके साथ में मेरा कोलैबोरेशन था जिसमें शाहरुख खान फीचर्ड थे, बहुत कम लोगों को बात पता है।
बिल्कुल।
मैंने डुआ लिपा के साथ एक गाना किया, बहुत कम लोगों को पता है। मैंने एड शीरन के साथ एक गाना किया, ये भी बहुत कम लोगों को पता है। मैंने कभी इस, इन चीज़ों को प्रमोट नहीं किया, लेकिन आप देखोगे इंटरनेशनली अगर देखोगे तो India में शायद सबसे ज़्यादा मैंने कोलैबोरेशंस कर रखे हैं। तो अब वो बात आ गई कि जयपुर से आपने जयपुर का नाम किया, Rajasthan का नाम हुआ, फिर India का नाम होता है, तो कहीं ना कहीं एक स्टेप बाय स्टेप आप आप जाके अपनी अप, अपनी जगह का नाम रोशन कर रहे हो जहां भी आप रहते हो।
कहीं ना कहीं लोग आपको उसके थ्रू भी जान ही रहे हैं और आप मैं जहाँ तक ये देख पा रहा हूँ ना, जहाँ तक अपना एंटायर ये Podcast चला है, आपका फैमिली में, अपने दोस्तों में ये काफ़ी खास कनेक्शन है आपका इनके साथ।
हाँ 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 हाँ। हाँ, मुझे
इस तरीके से आप मतलब दोस्तों के साथ में हमेशा कनेक्ट रहते हो और मुझे लग रहा है कि आप एक बार एक बार मतलब मैं जो इतना मैं बता सकता हूँ कि 2-3 बार जब भी आप जयपुर आना होता है आपका, तो आप दोस्तों के साथ तो एक बार मुझे लग रहा है आपकी महफ़िल ज़रूर जमती होगी।
हाँ। हाँ। न- नहीं, मुझे लगता है कि मुझे या तो जिसको मेरी ज़रूरत है या मुझे जिसकी ज़रूरत है मैं मिल लेता हूँ या आ जाता हूँ। तो क्योंकि ह- एक सिर्फ दोस्ती से नहीं चलती चीज़ें, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो आपको अ, एक साथ लेके चलनी पड़ती है ना। तो मैंने एक शेर लिखा था, उसमें शायद मैं जो कहना चाह रहा हूँ आपको समझ में आएगा कि अ, एक से पार नहीं पड़ी तो मैंने बनाए चार खुदा, एक से पार नहीं पड़ी तो मैंने बनाए चार खुदा, एक माँ खुदा, एक बाप खुदा, एक प्यार खुदा, एक यार खुदा।
हाँ।
तो सब चीज़ों का एक मिश्रण है लाइफ।
सो कुणाल, जितना मैं सर आपको जाना है और जितना आपने मुझे बातें बताई है, नो डाउट आपके आने वाले सॉन्ग को बहुत प्यार मिलने वाला है। और इनको तो हमने देखा कि लगातार किस तरीके से आप हमसे अभी भी कनेक्ट और हमसे क्या सब लोग आपकी जो बातें कर रहे हैं और आपके बिजी शेड्यूल से आपने आकर के हमें इतना समय दिया, तो Podcast में आने के लिए thank you.
अरे एनी टाइम भाई यार, my pleasure, most welcome.